Puppe's rule, जब स्कल में इंजरी होती है और मल्टीपल इम्पैक्ट बनते हैं, जैसे गन शॉट के द्वारा, ब्लंट इम्पैक्ट, ब्लंट फोर्स द्वारा, तो उसमें जो इंजरी होता है उसमें किस क्या सीक्वेंस है उनका इंजरी का, वह इस्टेब्लिश करता है puppe's Rule. तो इसमें ये सीक्वेंस ऑफ इम्पैक्ट कि, कि क्या सीक्वेंस था इम्पैक्ट का, वह इस्टेब्लिश करता है। When there are two fracture line, ये रूल क्या है? तो रूल यह है कि जब दो फ्रैक्चर लाइन जो होती है वह दो फ्रैक्चर लाइन होती है तो जो सेकंड फ्रैक्चर लाइन होती है वह हमेशा रुक जाती है प्री एग्जिस्टिंग फ्रैक्चर लाइन से। मतलब कि जो दूसरी फ्रैक्चर लाइन होगी वह फर्स्ट फ्रैक्चर लाइन से रुक जाती है, मतलब जो प्री एग्जिस्टिंग लाइन से रुक जाती है। तो जैसे अगर अपन सिंपल सा देखें कि ये फर्स्ट इम्पैक्ट था तो इसके वजह से ये फ्रैक्चर लाइन बनी है। अब ये सेकंड फ्रैक्चर लाइन है तो इसमें ये जो होता है इसने इस सेकंड लाइन ने जैसे यहाँ क्रॉस नहीं किया, यहाँ क्रॉस नहीं किया, यहाँ क्रॉस नहीं किया। इसी तरह से अगर अपन बात करें सेकंड के बाद ये थर्ड है तो थर्ड जो हैगा उसने सेकंड को ये क्रॉस नहीं करा, सेकंड को क्रॉस नहीं करा। तो यही है कि ये सीक्वेंस बताता है इम्पैक्ट का। किसके लिए यूज़ करते हैं? गन शॉट और ब्लंट इम्पैक्ट। तो ये हमने कंप्लीट करा puppe's Rule. Thank you.